Hello students and all the viewers, welcome to my YouTube channel Physics with Muhammad Arafat Khan. आज मैं क्लास 12 के टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। आज हम क्लास 12 के एक टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं। टॉपिक बड़ा आसान है, टाइटल में लिखा हुआ है आपके सामने, electric flux को हम डिस्कस करेंगे। चैप्टर 12 हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, यानी कि electrostatics मैंने चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है और उसकी playlist, मतलब हर चैप्टर की मैंने playlist ऑलरेडी अपने चैनल के ऊपर बनाई हुई है आपकी आसानी के लिए। तो अभी तक मैंने इस चैप्टर के अंदर जो टॉपिक्स कवर करवाया आपको, वो मैंने कवर करवाया कूलम्स लॉ, और उस कूलम्स लॉ के बाद फिर मैंने आपको कवर करवाया electric field, electric field intensity, ठीक है, वो एक ही टॉपिक में कवर करवाया था। उसके बाद लास्ट जो टॉपिक मैंने अपलोड किया था इसी चैप्टर का, that was electric field lines या electric lines of force, और साथ साथ उसी वीडियो के अंदर हम लोगों ने electric field lines की प्रॉपर्टीज को भी डिस्कस कर लिया था। अब इसी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से रिलेटेड एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट एक कॉन्सेप्ट है, छोटा सा आसान सा बेसिक सा एक कॉन्सेप्ट है जिसको हम कहते हैं electric flux. अब ये electric flux क्या होता है, इसको मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूं, एक आसान सी एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूं। इमेजिन करो कि आप एक पर्टिकुलर विंडो, आपके पास एक विंडो है, आप उस विंडो के पास खड़े हुए हैं, ठीक है, और आप ऑब्जर्व कर रहे हैं कि उस पर्टिकुलर विंडो का जो एरिया है उस एरिया में से हवा क्रॉस होके अंदर आ रही है, हवा अंदर आ रही है, ठीक है। क्या मैं रिपीट करवा रहा हूं दोबारा, पर्टिकुलर एक विंडो का एरिया है, एरिया विंडो खुली हुई है और उस एरिया में से हवा क्रॉस होके अंदर आ रही है। मैं इस प्रोसेस को कहूंगा दिस इज एयर flux. क्यों कह रहा हूं मैं एयर flux? flux का मतलब होता है फ्लो करना, flux का मतलब होता है क्रॉस करना, पास करना। तो अगर भाई इस पर्टिकुलर एरिया में से एयर पास होके आ रही है, एयर क्रॉस होके आ रही है, तो मैं इसको यूं ही कहूंगा ना एयर flux, यानी कि एयर flux हो रहा है। और आज के टॉपिक में हम electric flux को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो हमारे पास कोई ना कोई सरफेस होगा, कोई ना कोई पर्टिकुलर एरिया होगा, और उस पर्टिकुलर सरफेस में से, उस पर्टिकुलर एरिया में से इलेक्ट्रिक, कुछ इलेक्ट्रिक पास होगा। अब ये इलेक्ट्रिक का मतलब क्या, यहां पर कोई इलेक्ट्रिक चार्जेस पास नहीं होंगे। ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर सरफेस में से चार्जेस पास पास होके जा रहे हैं, नहीं, सरफेस में से चार्जेस थोड़ी पास करेंगे। हाँ, चार्जेस की वजह से एक चीज होती है जिसको हमने कहा था field lines, electric field intensity, समझ रहे हैं। तो किसी भी पर्टिकुलर सरफेस में से, किसी भी पर्टिकुलर एरिया में से जब भी electric lines of force pass होकर जाती हैं तो ऐसे प्रोसेस को हम कह देते हैं electric flux. अगर एयर पास हो रही है तो एयर flux, और अगर electric field lines पास हो रही हैं तो इसको हम क्या बोल देंगे, electric flux, समझ रहे हैं। तो आप इसकी डेफिनेशन कैसे लिखते हैं भाई, देखें आ, इसकी डेफिनेशन को हम लिखने से पहले मैं आपके सामने एक, एक डायग्राम बना देता हूं। इस डायग्राम में आपको दिखा देते हैं कि भाई electric flux क्या होता है। ये देखें, हमारे पास कोई भी एक पर्टिकुलर एरिया हो, ठीक है, ये आ गया पर्टिकुलर एरिया। अच्छा, इस पर्टिकुलर एरिया की अगर मैं बात करूं, आपको पता है एरिया की हम डायरेक्शन बता सकते हैं, किस तरीके से बता सकते हैं। मैं आपको एक छोटे से एग्जांपल दूं। इमेजिन करो ये हमारे पास एक सरफेस है, ये एक सरफेस है, ठीक है ना। अगर मैं इस सरफेस को <clears throat> ऐसे रखा हुआ हूं तो मुझे पता लगाना है कि भाई इस सरफेस की एरिया की डायरेक्शन किस तरफ है, इस एरिया की डायरेक्शन किस तरफ है। तो एरिया की डायरेक्शन हमेशा उस एरिया के उस सरफेस के नॉर्मल होती है, normal to the surface. Normal का मतलब क्या, परपेंडिकुलर टू द सरफेस। ये पर, ये सरफेस इसका बिल्कुल परपेंडिकुलर, ये हो जाएगी इस एरिया की डायरेक्शन। अगर मैं इस एरिया को ऐसे रख दूं ऐसे, तो अब इसकी एरिया की डायरेक्शन किस तरफ है, इसकी डायरेक्शन ऐसे परपेंडिकुलर इस तरफ हो गई। अगर मैं इस एरिया को ऐसे रख दूं तो इस एरिया की अब डायरेक्शन कहां हो गई, अगेन इस सरफेस की इस एरिया की डायरेक्शन ऐसे परपेंडिकुलर हो गई। तो इसका मतलब किसी भी सरफेस या किसी भी एरिया की जो डायरेक्शन होती है वो हमेशा उसके नॉर्मल होती है। जैसे ये बोर्ड है, ये बोर्ड का भी तो सरफेस है ना, ये एरिया है, इस एरिया की डायरेक्शन कहां होगी, इस एरिया की direction normal to the board, ऐसे ऐसे ये एरिया की डायरेक्शन आ गई, मतलब इसकी डायरेक्शन आप सबकी तरफ है, आप सबकी तरफ है, है ना। इस तरीके से अगर जमीन है, ग्राउंड है, इसकी डायरेक्शन कहां होगी, ऐसे नॉर्मल ऊपर की तरफ। रूफ, ये सीलिंग, छत, छत, सीलिंग, सीलिंग को अगर आप ऐसे नीचे से ऑब्जर्व करके देख रहे हैं, हाँ भाई ये रूम का ये जो सीलिंग है, सीलिंग का जो सरफेस है, एरिया है, इसकी डायरेक्शन किस तरफ है, तो आप बोलेंगे नॉर्मल डाउनवर्ड। सिंपल सी बात है। तो अब अगर मैं इस सरफेस की डायरेक्शन बनाना चाहूं तो इस डायरेक्शन को बनाने के लिए कोई मुश्किल बात थोड़ी है। आप बोलेंगे इस सरफेस के परपेंडिकुलर, और वो परपेंडिकुलर कहां होगा, इस तरफ हो जाएगा। This is the direction of the area. अगर ये सरफेस ऐसे रखा हुआ है तो इसकी एरिया की डायरेक्शन ये आ गई ऐसे परपेंडिकुलर, ऐसे ब्लैक मार्कर को देखोगे, ब्लैक मार्कर, ये आ गई इसकी एरिया की डायरेक्शन। अब हमें क्या करना है, यहां पर इस सरफेस में से, इस एरिया में से लाइंस को क्रॉस होता हुआ दिखाना है। तो मैं यहां पर electric lines of force को बना देता हूं। सबसे पहले देखें, मैं पूरा एरिया बना देता हूं। This is the complete area, this is the complete area, ठीक है ना। ये आ गया कंप्लीट एरिया। मैंने इसको फिल कर दिया ताकि आपको नजर आए कि हाँ भाई पूरा सरफेस है, ये कोई खाली जगह नहीं है बल्कि पूरा सरफेस है, पूरा एरिया है। अब जनाब हमें यहां से electric lines of force pass करनी है, ठीक है। आ, ये आ गया एरिया का back side, electric lines of force जा रही हैं और इसी सरफेस को पास करते हुए निकल जाएंगी। देख रहे हैं, ये एरोज बना रहा हूं मैं, these are arrows, ये एरोज हैं। हाँ भाई, ऑब्जर्व करें आप सबके सब।
क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं? आपके पास एक पर्टिकुलर सरफेस था, एक पर्टिकुलर एरिया था, उसमें से आपने electric field lines को पास करवा दिया। तो क्योंकि electric field lines इस पर्टिकुलर सरफेस में से पास करती हुई, क्रॉस होती हुई जा रही हैं, तो हम बोलेंगे यहाँ जो प्रोसेस चल रहा है ये प्रोसेस कौन सा है? ये प्रोसेस electric flux है। तो आसान सी डेफिनेशन, आसान सा कॉन्सेप्ट कि किसी भी सरफेस में से, किसी भी एरिया में से electric lines of force का पास करना, क्रॉस करना, इसको हम कहते हैं electric flux. Now let's write its definition. इसकी डेफिनेशन लिखते हैं। डेफिनेशन क्या बनेगी? Number of, number of <clears throat> electric lines of force, lines of force passing through, कौन पास करेंगी? Electric field lines, electric lines of force pass करेंगी, और किससे पास करेंगी? Particular area, surface. So number of electric lines of force passing through any surface, passing through any surface is called, is called electric flux. यह आ गई electric flux की बहुत आसान सी, इजी सी definition. Number of electric field lines passing through any surface, any area is called electric flux. ये तो हो गया इसका कॉन्सेप्ट। अब चलते हैं इसकी मजीद कंडीशंस की तरफ। अब हमें ये चेक करना है कि ये जो electric flux हो रहा है, यहां पर जो प्रोसेस हो रहा है, जो फिनोमिना हो रहा है, ये किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता होगा। The factors on which the flux depends, वो फैक्टर्स हम डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। तो मैं अब एक एक करके वो फैक्टर्स यहां पर लिखना स्टार्ट करता हूं। Electric flux depends upon, यहां से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। So now electricflux depends on, हाँ भाई, electric flux किस किन फैक्टर्स पर डिपेंड करना चाहिए, तो हम कहेंगे सबसे पहला फैक्टर जिस पर electric flux डिपेंड करता है ये वही है जो क्रॉस करती हुई जा रही है। और क्रॉस करती हुई कौन जा रही है? इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। समझ रहे हैं? Electric field lines cross कर रही हैं, लेकिन electric field lines किसको रिप्रेजेंट करती हैं? इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी को ना। तो हम ये थोड़ी बोलेंगे कि भाई electric field lines पर डिपेंड कर रही है, तो electric field lines आपने बनाई ये दिखाने के लिए कि यहां पे इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी इसको क्रॉस कर रही है, मतलब आपने इस सरफेस को इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा हुआ है, है ना। तो आप बोलेंगे पहला फैक्टर जिसके ऊपर ये flux डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी के ऊपर, ठीक है। तो यहां पर मैं क्या लिख दूंगा? इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी, पहला फैक्टर आ गया इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी, और किससे रिप्रेजेंट किया आपने? ये आ गया ई के साथ। Electric intensity is a vector quantity. तो पहला फैक्टर जिस पर ये डिपेंड कर रही है दैट इज इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी। एक और फैक्टर है जिस पर ये डिपेंड करता है, और वो फैक्टर पता है कौन है? एरिया।
अब मैं यहां पर एरिया डायरेक्टली नहीं लिख रहा, मैं आपके इसके बारे में थोड़ा सा कुछ बताता हूं। बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन अब यहां से हम करना स्टार्ट कर रहे हैं। अ, वीडियो को स्किप मत करिएगा, कनेक्ट रहिएगा। देखें अब यहां पर थोड़ा सा आपको एरिया का, अ, एरिया की कहानी बताता हूं। तो अब मैं आपको ये दूसरा फैक्टर समझाने के लिए एक डायग्राम बना रहा हूं, बड़ी एहतियात से बनाऊंगा, कोशिश करूंगा कि बहुत अच्छी सी डायग्राम क्लियर करके मैं आपके सामने बना दूं ताकि आप लोगों को कॉन्सेप्ट खुल के सामने आ जाए कि electric flux दूसरा फैक्टर किस पर डिपेंड करता है, है ना। चलें मैं डायग्राम बनाना स्टार्ट करता हूं, आपके सामने इसलिए बना रहा हूं ताकि बनाते हुए आप मुझे देख लें और आप खुद भी ड्रॉ कर सकें ये चीज़। आपके सामने मैं इसलिए बना रहा हूं, तो कोशिश करिएगा क्योंकि electric flux का अक्सर एग्जाम्स में आता है ये टॉपिक, तो आपको ये डायग्राम बनाना पड़ेगी। तो ये डायग्राम आप पहले समझ लें कि सर अरफात किस तरीके से बना रहे हैं ताकि आपके लिए आसान हो जाए। अब इसको समझिएगा। देखें भाई, आ, मैंने सबसे पहले एक स्ट्रेट लाइन ऐसे बनाई, इसका मैं बना देता हूँ परपेंडिकुलर, थोड़ा सा और मैं बना देता हूँ, बड़ी एहतियात से बनाऊंगा मैं, अ, डायग्राम, तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। मैं चाहता तो ये स्किप करके, अ, पहले डायग्राम बना देता, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि आप इस डायग्राम को बनाते हुए देखें मुझे। इसका मतलब मैंने आपके सामने एक राइट एंगल ट्रायंगल बना दिया, है ना, राइट एंगल ट्रायंगल। अब आप बोलेंगे सर राइट एंगल ट्रायंगल का यहाँ पर काम क्या है, ये अभी इसका एक छोटा सा पार्ट है डायग्राम का। ओके जनाब, अ, एहतियात से बिना स्केल के बना रहा हूँ, बिना स्केल के हम ड्रॉ कर रहे हैं इसको। कोशिश करूंगा कि बिल्कुल स्ट्रेट साफ सुथरी डायग्राम आपके सामने बने और आप इसके कॉन्सेप्ट को समझें कि ये होता क्या है। ओके, अ, ये आ गया। Then we have, आहिस्ता आहिस्ता आपको समझ आ जाएगी कि मैं बनाने क्या जा रहा हूँ, यहाँ पर क्या बन रहा है, सर अरफात ऐसा क्या ड्रॉ कर रहे हैं यहाँ पर, ये आपको थोड़ी देर में समझ आ जाएगा। फाइनली ये हमारे पास एक डायग्राम बन गई। <laughs> ओके, क्या बनाया हमने लोगों ने, हम लोगों ने देखें हमने, अ, एक सरफेस बनाया। मैं सरफेस बना के दिखा देता हूँ कौन सा सरफेस। जैसे सरफेस है ना, आपने ऐसे इसको परपेंडिकुलर ऐसे रखा हुआ था, ये रहा वो सरफेस। इस सरफेस को इस बार आपने ऐसे इंक्लाइन के ऊपर रखा हुआ है, इंक्लाइन के ऊपर ऐसे करके। मैं उस सरफेस को हाईलाइट करता हूँ जिस सरफेस की मैं बात कर रहा हूँ। कौन सा सरफेस? ये वाला सरफेस, ये देखें, ये रहा वो सरफेस। मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ, फिल कर देता हूँ कि हम इस सरफेस की बात कर रहे हैं। This one, this one is the surface. इस बार ये बिल्कुल सीधा सीधा नहीं रखा हुआ था जैसे हमने पहले से पहले परपेंडिकुलर रखा था, इस बार ये इंक्लाइन के ऊपर है, इंक्लाइन के ऊपर, ठीक है। तो आप बोलेंगे कि ये सरफेस ऐसे है और ये इस लाइन के साथ, ये देखिए जो लाइन आ रही है ये एक्सिस है, ये एक्सिस है ना, एक एक्सिस ऐसे होता है और एक एक्सिस ऐसे होता है। तो ये जो सरफेस ऐसे रखा हुआ है, ये सरफेस इस लाइन के साथ एंगल ड्रॉ कर रहा है, ये देखें एंगल बना रहा है, ये आ गया एंगल, एंगल मींस थीटा। अच्छा, अब अगर ये सरफेस ऐसे रखा हुआ है ऐसे करके, तो क्या मैं सरफेस की डायरेक्शन नहीं बना सकता एरिया की? बिल्कुल बना सकते हैं। अभी मैंने आपको बताया how to determine the direction of area, हमेशा उसके नॉर्मल होती है। तो अगर ये ऐसे था तो इसकी डायरेक्शन इस तरीके से हो जाती, ब्लू मार्कर को देखिएगा इस तरीके से, और अगर अब ये ऐसे है तो इसकी डायरेक्शन ऐसे हो जाएगी परपेंडिकुलर अभी भी। तो आप कहेंगे इस एरिया की डायरेक्शन कहां की तरफ है, ऐसे परपेंडिकुलर, यह आ गई इसकी एरिया की डायरेक्शन, सिंपल। अब हमें करना क्या है, यहां पर इस एरिया के दो कंपोनेंट्स हमें हासिल करना है।
आ, अगर मैं कंपोनेंट्स की बात करता हूँ, हमारे पास एक टॉपिक होता है जिसको हम कहते हैं रेजोल्यूशन ऑफ अ वेक्टर, यानी कि किसी भी वेक्टर को उसके दो कंपोनेंट्स में रिजॉल्व कर दो, सिंपल। एक आपको मिलेगा उसका एक्स कंपोनेंट, एक आपको मिलेगा उसका वाई कंपोनेंट। तो अब हम इस एरिया को रिजॉल्व करने जा रहे हैं। मैं आपको सर इस सरफेस से बताता हूं। ये देखें, आपने इस सरफेस को ऐसे करके रखा हुआ है, देखें ये आपने इस सरफेस को ऐसे इंक्लाइन के ऊपर रखा हुआ है, ऐसे समझिएगा बात को, इंक्लाइन पे रखा हुआ है और आपको इसके दो कंपोनेंट्स मिलेंगे। एक मिलेगा उसका ये वाला कंपोनेंट इस एक्सिस पर, और एक आपको इस एरिया का मिलेगा कौन सा कंपोनेंट, ये वाला कंपोनेंट इस एक्सिस के ऊपर, है ना। तो अब ये हम पे डिपेंड करता है कि हम पे नहीं बल्कि इस एंगल पे डिपेंड करता है तो कौन सा वाला इसका एक्स कंपोनेंट होगा और कौन सा वाला इसका वाई कंपोनेंट होगा। एक काम ही करता हूं, सबसे पहले ये जो बना हुआ है ना इसकी भी मैं मतलब वो बना देता हूं, फिल कर देता हूं ताकि आप नजर आए कि ये भी एरिया का कंपोनेंट है। ये देखें, ये भी एरिया का एक कंपोनेंट है। ये डायग्राम मैंने आपके सामने बनाई है भाई। कभी कभी आपको लगता होगा जब मैं स्किप कर देता हूँ ना वीडियो, तो आपको लगता होगा सर ने बड़ी स्केल स्केल से डायग्राम बना के स्किप करके बड़े मजे से आ गए सामने। ऐसा नहीं होता। ये देखें, मैं प्रूफ दे रहा हूँ आपको, ये डायग्राम मैंने आपके सामने बनाई है और ये डायग्राम्स हमें मतलब बना बना के पढ़ा पढ़ा के हिफ्ज हो जाती हैं और कोई मुश्किल बात नहीं होती। It's all about the concept, मतलब होता है ना परफेक्शन आ जाती है, practice makes man a perfect, perfect बना देता है बंदे को, तो प्रैक्टिस कर करके हो जाते हो, कुछ नहीं। खैर ये बातें फजूल के, आगे चलते हैं। एरिया, एरिया का यानी कि सरफेस का एक कंपोनेंट ये बनेगा जिसको मैंने ब्लैक से हाईलाइट कर दिया, और इसी एरिया का एक कंपोनेंट परपेंडिकुलर ये वाला बन जाएगा, है ना। तो आप बोलेंगे एक कंपोनेंट ये रहा और एक कंपोनेंट ये रहा। अब आप नोट करो, क्योंकि ये एरिया इस एक्सिस के साथ, ये मैं आपको बता चुका हूं, ये देखें मैं आपको एक बात रिपीट करवा दूं, दो लाइंस, ये आ गया वेक्टर ए, दो एक्सिस, ये आ गया वेक्टर ए। अगर ये वेक्टर इस लाइन के साथ एंगल बना रहा है तो इस पर हो जाएगा इसका एक्स कंपोनेंट और ये वाला हो जाएगा इसका वाई कंपोनेंट। इसी तरीके से अगर ये इसके साथ थीटा बना रहा है, एंगल बना रहा है इस लाइन के साथ, तो इस बार इस पर ये वाला हो जाएगा इसका एक्स कंपोनेंट और ये वाला हो जाएगा इसका वाई कंपोनेंट। तो वेक्टर जिस लाइन के साथ एंगल बनाता है उस पर हमेशा उसका एक्स कंपोनेंट आता है। तो भाई देखें, अगर ये मार्कर्स को दो मिनट के लिए रखता हूं मैं, अगर ये एरिया था, अगर ये एरिया इस एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है, ये देखें एरिया इस एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है, तो आप बोलेंगे एरिया का ये वाला जो कंपोनेंट बनाया हुआ है मैंने, ये इसका एक्स कंपोनेंट हो जाएगा, है ना, और ये वाला जो हो जाएगा ये इसका Y component. So this is the X component of the area and this is the Y component of this area. तो मैं यहां पर इनके नेम्स लिख देता हूं, ये देखें, आ, <clears throat> ये तो आ गई वो लाइन, ये तो आ गई वो एक्सिस जिसके ऊपर आपको इसका वाई कंपोनेंट मिल गया, ठीक है। तो मैं कहूंगा कि ये वाला जो हो गया ये हो गया इसका X component, this one is X component, यानी कि ए कॉस थीटा, एरिया का एक्स कंपोनेंट। और ये वाला जो हो जाएगा इसको हम कह देंगे ए साइन थीटा, ये जो नीचे वाला, ये वाला ऐसे, ये साइन थीटा हो जाएगा। अब, अब आप बोलेंगे सर हम electric flux पढ़ लें तो where are the field lines, field lines कहां पर हैं? तो बना देते हैं भाई यहां पर field lines. अब हम यहां पर बनाने जा रहे हैं field lines. तो हम यहां पर जब <clears throat> field lines को ड्रॉ करेंगे तो ये देखें field lines, ये मैं बना रहा हूं field lines, ठीक है। और ये जाहिर सी बात है क्रॉस करती भी जा रही हैं, क्रॉस करती भी जा रही हैं, क्रॉस करती भी जा रही हैं, क्रॉस करती हुई जा रही हैं और ये फाइनली पास करती हुई जा रही हैं। These are electric field lines. अब आप नोट करो सारा खेल अब यहां पर स्टार्ट हो रहा है ये समझने के लिए कि हमारे पास यहां पर सरफेस का कौन सा जो कंपोनेंट है वो बड़ा काम का है। इस सरफेस का, इस एरिया का वो कौन सा कंपोनेंट है जो काम का है, जिस कंपोनेंट में flux हो रहा है। एक कंपोनेंट आपको ये मिला हुआ है ए कॉस थीटा और एक कंपोनेंट आपको ये मिला हुआ है जिसको हमने ए साइन थीटा कह दिया, ठीक है। अब आप मुझे बताओ कि आपके सामने दो कंपोनेंट्स हैं, एक कंपोनेंट इसका ये वाला है, इसकी बात कर रहा हूं ए कॉस थीटा। मुझे बताओ अगर ये कंपोनेंट है तो इसमें से देखो field lines ऐसे आ रही हैं, ऐसे पास होती हुई जा रही हैं, ऐसे पास होते हुए जा रही हैं, है ना, इजीली पास होते हुए जा रही हैं इस वाले कंपोनेंट से, ए कॉस थीटा में से। और what about this component, इसको देखो ए साइन थीटा वाले को, ऐसा है ना ये ए साइन थीटा। अब आप मुझे बताओ अगर ये स्ट्रेट होता, फिलहाल ये तो थोड़ा सा हिल जुल रहा है, अगर ये कोई स्ट्रेट सरफेस लेट सपोज, ठीक है मैं बना दूं, कोशिश कर लेता हूँ उसको होल्ड करने की। ओके, अब मुझे बताओ क्या इस सरफेस में से, इस ए साइन थीटा वाले कंपोनेंट में से, इस सरफेस में से क्या electric lines of force pass हो रही होंगी? नहीं, ये तो उसके पैरेलल हो गई, पैरेलल हो गई। तो आप कहेंगे electric field lines ऐसे आ रही हैं और इस सरफेस को क्रॉस नहीं कर रही बल्कि इसको क्रॉस किए बगैर ऐसे जा रही हैं। तो आप बोलेंगे इन दोनों कंपोनेंट्स में से जिस कंपोनेंट में flux हो रहा है वो कौन सा कंपोनेंट है? कॉस थीटा, ये वाला कंपोनेंट। और जिसमें से flux नहीं हो रहा वो कौन सा कंपोनेंट है? साइन थीटा वाला कंपोनेंट, यानी कि वाई कंपोनेंट। यहां पे आपको बात पता चली, the second factor on which the flux depends, that second factor is the x component of the area. हमेशा कहीं पर भी अप्लाई कर दो, the second factor, I am repeating my words, the second factor on which the flux depends is the x component of the area, not the y component, because, uh, y component पे से कभी भी field lines cross नहीं करती, तो यानी, यानी कि इस वाले कंपोनेंट में flux नहीं होगा। तो मैं यहां पर लिख देता हूं इस बात को, क्या लिखेंगे इस बात को भाई? X component of area that is A cos theta, यानी कि सेकंड फैक्टर जिसके ऊपर ये flux डिपेंड कर रहा है that is the x component of area. अब हम इस flux का फॉर्मूला लिख सकते हैं, ठीक है, लिख के चेक करें। सबसे पहली बात ये कि इस इलेक्ट्रिक, देखो इधर दो चीज आ गई हैं अभी तक, एक तो आ गया इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी, एक फिजिकल क्वांटिटी है, the x component of the area physical quantity है, और ये खुद flux भी तो फिजिकल क्वांटिटी है, ये एक प्रोसेस है, एक फिनोमिना है, ये फिजिकल क्वांटिटी है, है ना, इसका भी तो कोई ना कोई सिंबल होना चाहिए। तो आप एक काम ही करें, सबसे पहले इसका सिंबल लिख देते हैं। Electric flux is represented by, uh, electric flux is represented by a Greek letter, इसको हम एक ग्रीक लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं, by a Greek letter phi, ठीक है, यानी कि electric flux को हम रिप्रेजेंट करेंगे इस फाई के साथ। अब हम लिखते हैं इसका फॉर्मूला। सो फाई का जो फॉर्मूला बनना चाहिए और जो बनता है that is equal to, हाँ भाई, जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे जिनके ऊपर ये डिपेंड करता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, है ना, तो ई को ए कॉस थीटा से मल्टीप्लाई करो, आपको फाई मिल जाएगा। So the multiplication of E and A cos theta, ये बन गया electric flux का formula, E times A times cos theta. अच्छा, हमें एक बात पता है, वो ये कि यहां पर ई जो है इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी वेक्टर है, यहां पर जो एरिया की डायरेक्शन है इसका मतलब ये यहां पर भी वेक्टर है। तो हमें पता है कि जो थीटा होगा this must be the angle between E and A, यानी कि electric field lines, ये देखो बन रहा है ना यहां पर electric field lines, ये नहीं electric field lines और एरिया के बीच में जो एंगल बन रहा है थीटा, जिसको इसको हम बोलते हैं थीटा, electric field lines और एरिया के बीच में एंगल। अच्छा, हम, हमारे पास दो किस्म के प्रोडक्ट्स होते हैं, अ, एक होता है स्केलर प्रोडक्ट और एक होता है वेक्टर प्रोडक्ट। जब हम स्केलर प्रोडक्ट की बात करते हैं तो हमें पता है कि कॉस थीटा को हटाते हैं तो डॉट आ जाता है, और अगर साइन थीटा यहाँ पर होता तो उसको हटाते तो हम क्रॉस पुट कर देते। तो फिलहाल यहाँ पर जो कॉस थीटा आ रहा है, जब आप इसको रिमूव करेंगे तो आपको यहाँ पर डॉट लगाना पड़ेगा, और वो डॉट किसके बीच में आ जाएगा, ई एंड ए। ये बन गया electric flux का वही formula. So E dot A is equal to E A cos theta, समझ रहे हैं? तो आप यहां पर flux की एक डेफिनेशन और बता सकते हैं, क्या? Flux is the dot product of electric intensity and area, electric intensity and area. तो आप इस डेफिनेशन को कैसे लिखेंगे? हाँ भाई, अ, electric flux, electric flux is the dot product of, किस किस का डॉट प्रोडक्ट है? Electric intensity, electric intensity and element of area, element of एरिया, यानी कि उस सरफेस का एरिया का वो एलिमेंट जिसमें से लाइंस पास हो रही हैं। किसी भी सरफेस का, किसी भी सरफेस के एरिया का वो एलिमेंट पर्टिकुलर जिसमें से लाइंस पास हो रही होंगी। So it is the product of E and A. और डॉट रिमूव करते हैं तो आ जाएगा cos theta. Theta is the angle between electric intensity and area, the direction of area. आगे चलते हैं, इसके हम एस आई यूनिट की बात करते हैं। हाँ भाई, S I unit of electric flux is, S I unit of flux is, अच्छा हमें पता है कि जो यूनिट्स होते हैं वो यूनिट्स हमेशा बनते हैं फॉर्मूला से, है ना, फॉर्मूला से बनते हैं हमेशा यूनिट्स। तो अगर हम इसके यूनिट की बात करें, सो फाई इज इक्वल टू, सबसे पहले आ रहा है इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी। रिकॉल करें, मैंने आपको इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का टॉपिक पढ़ाया था और वो उस टॉपिक के अंदर हमने इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का फॉर्मूला क्या पढ़ा था, फोर्स पर यूनिट चार्ज। ये देखें, इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का यूनिट क्या था, फोर्स पर यूनिट चार्ज, ठीक है। और अगर हम इस फॉर्मूले से इसका यूनिट बनाएं तो क्या बनेगा, न्यूटन पर कूलम। फोर्स का यूनिट न्यूटन और चार्ज का यूनिट कूलम, तो क्या बनेगा, न्यूटन पर कूलम। तो इसका मतलब इस ई का जो यूनिट है वो क्या है, न्यूटन पर कूलम। तो इस ई की जगह मैं क्या पुट करूंगा, न्यूटन पर कूलम। और मल्टीप्लाई के अंदर कौन है, देखो मल्टीप्लाई के अंदर आ रहा है एरिया। तो एरिया का मतलब क्या होता है, मीटर स्क्वायर या स्क्वायर मीटर। तो मल्टीप्लाई के अंदर स्क्वायर मीटर आ रहा है, तो आप इनको एक साथ लिख दें। इनको एक साथ कैसे लिखेंगे आप, newton metre square upon coulomb, समझ रहे हैं। और आप इस कूलम को ऊपर शिफ्ट कर दें तो ये बनेगा न्यूटन मीटर स्क्वायर और coulomb inverse. So this becomes the SI unit of electric flux. Electric flux एक स्केलर क्वांटिटी है, स्केलर है जब ही तो डॉट प्रोडक्ट है, स्केलर है जब ही तो डॉट प्रोडक्ट है। याद करो मैं क्या इस, इस बात से मतलब क्या है भाई, डॉट प्रोडक्ट का मतलब होता है आपको आंसर में हमेशा स्केलर मिलता है। स्केलर, स्केलर प्रोडक्ट इसका दूसरा नाम है ना, स्केलर प्रोडक्ट यानी कि डॉट प्रोडक्ट का मतलब होता है आपको दो वेक्टर्स की मल्टीप्लिकेशन के बाद हमेशा आंसर स्केलर मिलता है। So this must be a scalar quantity because we are using dot product here, the concept of cos theta, समझ रहे हैं। तो हम कहेंगे कि हाँ भाई यहां पर जो electric flux है वो कौन सी क्वांटिटी है, एक स्केलर क्वांटिटी है। आगे चलते हैं, इसकी दो कंडीशंस इंपॉर्टेंट हैं। वो दो कंडीशंस मैं आपको यहां पर बता चुका हूं। एक कंडीशन होती है मैक्सिमम और एक कंडीशन होती है मिनिमम, यानी कि flux can be maximum and flux can be minimum. तो इसके दो कंपोनेंट्स हमने जो हासिल किए थे ये इसी बात का सबूत है कि एक कंपोनेंट में से जो flux हो रहा है वो मैक्सिमम हो रहा है, ज्यादा लाइंस पास कर रही है, और एक कंपोनेंट में से flux हो ही नहीं रहा। तो कॉस थीटा होगा, सॉरी मतलब आप जब इस वाले कंपोनेंट की बात करेंगे मतलब परपेंडिकुलर वाले कंपोनेंट की, तो हम बोलेंगे वहां पर flux मैक्सिमम, और अगर आप इसकी बात करेंगे पैरेलल वाले कंपोनेंट की तो आप बोलेंगे flux नहीं है। इस बात को हम यहां पर लिख देते हैं कैसे। सबसे पहले maximum flux की हम बात करते हैं।
maximum flux. ठीक है, गौर से सुनिएगा। maximum flux के लिए आप कहेंगे कि लेट सपोज हमारे पास, मैं यहाँ पर डायग्राम बनाता हूँ, हमारे पास एक कोई भी पर्टिकुलर ये आ गया सरफेस, ठीक है, इस सरफेस की जो डायरेक्शन है एरिया की वो इसके परपेंडिकुलर हमेशा ऐसे, ये आ गई इसकी डायरेक्शन एरिया ए। अब अगर मैं इसमें से electric lines of force pass करवाऊं, हाँ भाई electric lines of force आप पास करवाएं इसमें से, तो ये देखें, ठीक है, ये आ गई electric field lines की यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन। अब आप नोट करो कि जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी है उसी डायरेक्शन में एरिया की डायरेक्शन है, यानी कि आप इसको यूं कहोगे कि if the direction of area and direction of electric intensity या direction of electric field are same, अगर ये पैरेलल हैं तो इस कंडीशन में flux ज़्यादा से ज़्यादा होगा, मैक्सिमम होगा। समझ रहे हैं इस बात को आप कैसे लिखेंगे? If, if the direction of intensity, electric intensity, electric intensity and the direction of area, direction of area, ठीक है, कंप्लीट लिखिएगा, direction of area is same, is same, same का मतलब ये दोनों आपस में क्या हो गए, पैरेलल हो गए। सो इस कंडीशन में flux क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा। इस बात को आप पता है एक और तरीके से लिख सकते हैं, और वो दूसरा तरीका पता है क्या है, आपने सरफेस को ऐसे रखा हुआ है, ये देखें आपने सरफेस को ऐसे रखा हुआ है, तो आपने बोला कि एरिया की डायरेक्शन और field lines की डायरेक्शन क्या हो गई, सेम हो गई। इसको एक तरीके से और बता सकते हैं, हम ये कहते हैं कि अगर आपने सरफेस को खुद, ये सरफेस है, अगर आपने सरफेस को field lines के परपेंडिकुलर रखा हुआ है, देखो अगर ये ऐसा रखा हुआ है तो field lines के क्या है, सरफेस कैसे है, सरफेस, मैं एरिया की डायरेक्शन की बात नहीं कर रहा, अगर सरफेस खुद field lines के परपेंडिकुलर होगा तो ऑटोमेटिकली इसकी डायरेक्शन पैरेलल हो जाएगी। मेरी बातों को गौर से सुनिएगा, मैं कह रहा हूं कि अगर सरफेस खुद field lines के परपेंडिकुलर अक्रॉस रखा हुआ होगा तो ऑटोमेटिकली इस सरफेस की एरिया की डायरेक्शन field lines की क्या हो जाएगी, पैरेलल। तो आप इस बात को यूं भी लिख सकते हैं कि if the surface is placed perpendicular, कैसे लिखेंगे, if, if the surface is placed Perpendicular to the field, then the flux will be maximum. Continue कर लीजिएगा आगे जब आप नोट करें तो, then the flux will be maximum. तो दो बातें आ गई, अगर सरफेस खुद field lines के परपेंडिकुलर होगा, अक्रॉस होगा, तो ही उसकी एरिया की डायरेक्शन ये आपस में सेम हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये हो गया अगर सरफेस खुद परपेंडिकुलर है तो एरिया की डायरेक्शन और इलेक्ट्रिक फील्ड आपस में पैरेलल हो जाएंगी और इस कंडीशन में flux हो जाएगा मैक्सिमम, ज्यादा से ज्यादा हो जाएगा। और इसका जो फॉर्मूला बनेगा, इसका फॉर्मूला बन जाएगा E, sorry phi is equal to E A, ये बन जाएगा इसका फॉर्मूला। पता है क्यों? क्योंकि यहां पर एंगल जो बन रहा है, एंगल बन रहा है जीरो डिग्री, और जब आप कॉस की बात करते हैं तो कॉस जीरो डिग्री बराबर हो जाता है वन के। तो आप जब इस फॉर्मूले के अंदर कॉस की वैल्यू पुट कर देंगे तो ये बराबर हो जाएगा वन के, तो फॉर्मूला क्या बच गया, E A. So this is the formula for maximum flux. दूसरा क्या आता है, minimum flux. Minimum, minimum flux, okay. अब हम चेक करते हैं कब flux नहीं होगा, कब flux जीरो होगा। तो अगर आपने इस सरफेस को ऐसे रखा हुआ है तो इसमें से जो field lines हैं वो ज्यादा से ज्यादा क्रॉस कर रही हैं, और अगर आप इस सरफेस को ऐसे रख दो, ऐसे रख दो, ऐसे करके, ठीक है, तो अब इसमें से field lines इस सरफेस में से, इसके सरफेस की बात कर रहा हूं, इसमें से field lines क्रॉस नहीं होंगी। और अगर ये ऐसे रखा हुआ होगा तो इसकी, इसकी डायरेक्शन कहां होगी, इसकी डायरेक्शन जाएगी अपवर्ड, ऐसे ऊपर की तरफ, नॉर्मल टू द सरफेस, वो कहां हो जाएगा, अपवर्ड। इसको बना के दिखाता हूं मैं आपको। ओके जनाब, इस तर-, इसको आप किस तरीके से ड्रॉ करेंगे ये देखें, आ, ये आ गया हमारे पास, ठीक है। पहले सरफेस ऐसे रखा हुआ था, ऐसे, अब मैंने सरफेस को ऐसे बना दिया, ऐसे करके। अब अगर ये ऐसे बना हुआ हो तो इसकी जो एरिया की डायरेक्शन है वो इस बार कहां पर हो जाएगी, इसकी एरिया की डायरेक्शन हो जाएगी इस बार ऐसे अपवर्ड, ऊपर की तरफ। ये आ गई इसकी एरिया की direction. What about field lines? आप field lines वैसे ही बनाए जैसे आपने पहले बनाई थी। तो भाई देखें field lines ऐसे आ रही हैं अभी भी, ये field lines ऐसे आ रही हैं अभी भी, है ना। और अब आप नोट करें कि ये field lines इस सरफेस को ऐसे क्रॉस करते हुए कुछ भी नहीं जा रही, कोई भी फील्ड लाइन इस सरफेस को क्रॉस करती हुई, मतलब ऐसे सरफेस को क्रॉस करती हुई नहीं जा रही। तो आप बोलेंगे कि यहां पर flux नहीं होगा। और क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहां पर कंडीशन ये आ गई कि field lines यानी कि ई की डायरेक्शन, ई की डायरेक्शन और एरिया आपस में परपेंडिकुलर हो गए, परपेंडिकुलर, ई की डायरेक्शन और एरिया की डायरेक्शन आपस में परपेंडिकुलर होंगे तो flux नहीं होगा। तो इसी बात को आप यहां पर कैसे लिखेंगे कि if, uh, the direction of electric intensity and the direction of area is perpendicular, तो ये, ये दोनों आपस में क्या हो, perpendicular. If The direction of electric field and direction of direction of area are perpendicular. अगर ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर हो गए, आर परपेंडिकुलर, तो flux नहीं होगा। और ये पता है कैसे होगा? जब आप खुद उस, जो आपके पास सरफेस है उस सरफेस को अगर आप लाइंस के पैरेलल, ये देखो पैरेलल ऐसे रखा हुआ है आपने, लाइंस ऐसे आ रही है और ये सरफेस भी कैसे रखा हुआ है उसके पैरेलल, तो अगर आप सरफेस को पैरेलल रखेंगे तो ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर हो जाएंगे और flux नहीं होगा। और जब आप सरफेस को field lines के परपेंडिकुलर ऐसे रखेंगे, ऐसे रखेंगे परपेंडिकुलर, तो ये दोनों आपस में पैरेलल हो जाएंगी और flux मैक्सिमम हो जाएगा। दो अलग-अलग बातें हैं, तो इस वाली कंडीशन को आप और करके कैसे लिख सकते हैं, और, अ, if, if the surface is placed perpendicular, तो यहां पर आ जाएगा if the surface is placed parallel, parallel to the field. तो जनाब अगर आप सरफेस को खुद को फील्ड के पैरेलल रख देंगे, सरफेस को फील्ड के पैरेलल रख देंगे तो ऐसे में flux नहीं होगा, और अगर सरफेस परपेंडिकुलर होगा फील्ड के तो flux मैक्सिमम होगा। परपेंडिकुलर रखने की वजह से एरिया की डायरेक्शन और फील्ड की डायरेक्शन आपस में पैरेलल हो जाते हैं, तो पैरेलल होंगे कौन, पैरेलल कौन होंगे, एरिया की डायरेक्शन और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन। अगर ये दोनों आपस में पैरेलल होंगे तो ही flux मैक्सिमम होगा, और ये जब हो सकता है जब आपने इस सरफेस को परपेंडिकुलर रखा हुआ होगा। सरफेस के परपेंडिकुलर रखने की वजह से ये दोनों आपस में पैरेलल हो जाती हैं, और सरफेस के पैरेलल रखने की वजह से ये दोनों चीजें आपस में क्या हो जाती हैं, परपेंडिकुलर। ये दोनों चीजें आपस में क्या हो जाती हैं, परपेंडिकुलर। field lines एरिया की डायरेक्शन, field lines एरिया की डायरेक्शन। तो अगर ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर होंगी तो flux नहीं होगा। अगर ये दोनों आपस में पैरेलल होंगी, ये देखें field lines एरिया की डायरेक्शन, ये पैरेलल जब भी हो सकती है जब आपने सरफेस को ऐसे रखा हुआ होगा परपेंडिकुलर। तो अगर सरफेस खुद परपेंडिकुलर है तो ये दोनों आपस में पैरेलल, तो flux मैक्सिमम। अगर सरफेस खुद पैरेलल है तो ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर और flux नहीं। तो इस कंडीशन में आप लिख सकते हैं कि यहां पर flux will be zero, so phi will be equal to zero, यानी कि minimum flux. ये आ गया flux का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट कि flux क्या होता है। किसी भी पर्टिकुलर सरफेस में से electric lines of force का पास होना, क्रॉस होना, इसको हम कहते हैं। किसी भी सरफेस में से लाइंस ऑफ फोर्स का पास होना, क्रॉस करके जाना, इस चीज को हम कहते हैं electric flux. दो फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी पर और एरिया का एक्स कंपोनेंट। ये मैं आपको डिटेल में बता चुका हूं, ये डायग्राम मैंने आपके सामने बनाई और उसके बाद इस डायग्राम को डिस्कस करने के बाद हमें पता चला कौन सा कंपोनेंट जरूरी होता है, कॉस थीटा वाला कंपोनेंट जरूरी होता है, साइन थीटा वाला कंपोनेंट जरूरी नहीं होता। तो इसी वजह से हमें पता चला कि फॉर्मूला क्या बनेगा, ई ए कॉस थीटा या फिर the dot product of E and area. So this was all about the electric flux. और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो मैं अपलोड करूंगा वो हम करेंगे, अ, electric flux, uh, through a closed surface. हमारे पास एक क्लोज सरफेस होगा, एक स्फेरिकल बॉडी होगी, अ, उसमें हमने एक चार्ज रखा हुआ होगा और उसमें से चेक करेंगे हम flux किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं। उसमें एक डेरिवेशन है, वो डेरिवेशन हम करेंगे। वो आपको हो सकता है अगर इरिटेट करती हो, बॉदर करती हो, परेशान करती हो, डेरिवेशन अजीब सी है, डायग्राम अजीब सी है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बहुत आसान करके समझा दूंगा कि वो डेरिवेशन आप किस तरीके से करते हैं। तो जनाब आज का टॉपिक यहीं पर एंड करते हैं। ये थी हमारी चैप्टर 12 की यानी कि electrostatics की third video, third lecture of electrostatics. अच्छी लगी, समझ आई, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन पर हिट कर दिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.